नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
अधिकारी के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए डे वाइज सीरीज हमारी चल रही थी और ये डे 33 का मॉड्यूल है जिसे कि आप देख रहे हैं। शुरू करते हैं। और पर्यावरण और पारिस्थितिकी के जितने भी आधारभूत तथ्य थे उन्हें हमने शुरुआती लेक्चर में ही कवर कर लिया था। यहाँ हम देखेंगे रियो प्लस ट्वेंटी को और ये जो शिखर सम्मेलन है इसकी पृष्ठभूमि क्या है आइए जान लेते हैं। सामाजिक आर्थिक प्रगति की विचारधारा और रणनीति के रूप में सतत विकास पे जो 1980 का दशक था, ध्यान दीजिएगा 1980 का दशक था, उसके समय से मतलब पर्यावरण पर विचार करना ही हमने बहुत लेट लतीफ़ शुरू किया है। तो लगभग विश्व स्तर पर चर्चा आरंभ होती, चर्चा की शुरुआत होती है। पर्यावरण और विकास पर पहले संयुक्त राष्ट्र का जो सम्मेलन था, मतलब यूएनसीईडी की बात हो रही है, इसका आयोजन होता है उन्नीस सौ बानवे में। और ये आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो स्थान था रियो डी जेनेरियो। यह स्थान का नाम आप याद रखेंगे। इस शिखर सम्मेलन में मतलब जो शिखर स्तरीय बैठक थी इसमें अन्य बातों के साथ साथ मतलब पर्यावरण से जुड़ी हुई बहुत सारी बातों पर यहाँ चर्चा हुई थी, लेकिन उसके साथ साथ एजेंडा 21 को भी अंगीकृत किया गया, इसे अडॉप्ट किया गया, जो कि बाद में सतत विकास की अवधारणा को बढ़ावा देने की दिशा में एक वैश्विक पहल बन गया। मतलब विश्व स्तर पर इसी पर काम किया जाने लगा। और रियो प्लस ट्वेंटी का जो ये कॉन्सेप्ट था एजेंडा 21, मतलब कुल मिलाकर रियो शिखर सम्मेलन से आप एजेंडा 21 को जोड़िए तो एजेंडा 21 क्या था? ये नवोन्मेषी जो सतत विकास है उसी की अवधारणा को अपने अंदर समेटे हुए था और बाद में हम इसी पर काम करते हैं। यूएनसीईडी अथवा इसका लोकप्रिय नाम आप देखें रियो अर्थ शिखर सम्मेलन, मतलब रियो पृथ्वी शिखर सम्मेलन। इसके बाद वर्ष 2002 में आयोजित होता है। पहला जो आयोजित हुआ था शुरुआती पृथ्वी शिखर सम्मेलन वो उन्नीस सौ बानवे का था। उसके बाद इसका आयोजन होता है 2002 में, यानी ठीक 10 साल बाद, जोहान्सबर्ग में होता है। और यहाँ पर जब आयोजन होता है तो यहाँ एक बार फिर से जो सतत विकास प्रतिमान थे उनको और गति देने के उद्देश्य से बातचीत होती। इस शिखर सम्मेलन में जोहान्सबर्ग घोषणा होती है। इसके अलावा जोहान्सबर्ग एक्शन प्लान तैयार किया जाता है, इसे पारित किया जाता है, इस पर काम करने की प्रतिबद्धता जाहिर की जाती है। इसके बाद क्या होता है आइए देखते हैं। तो एजेंडा 21 ने रियो सम्मेलन की जो प्रभावी अनुवर्ती कार्रवाई है, ठीक है, जो प्रभावी कार्रवाई है कुल मिलाकर, उसको बढ़ावा देने और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग में वृद्धि प्राप्त करने के लिए पर्यावरण और विकास संबंधी मुद्दों के समेकन हेतु किए जा रहे अंतर्राष्ट्रीय नीति निर्णय प्रक्रियाओं को तर्कसंगत बनाने। यहाँ उलझे हुए वाक्य से घबराने की आवश्यकता नहीं है, इसका मंतव्य समझिए। तो तर्कसंगत बनाने और राष्ट्रीय, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एजेंडा 21 के कार्यान्वयन की प्रगति की जांच करने के लिए एक संस्थागत तंत्र के स्थापना किए जाने की अनुशंसा की। मतलब जब ये बहस होती है तो लोगों को ये आभास होता है कि इतनी सारी चीज़ें इसमें हैं, मतलब हमें नीति निर्माण करना है, उसे तर्कसंगत बनाए रखना है, मतलब वो लॉजिकल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बेतुका हो, पर्यावरण के लिए हम प्रयास करें और वो प्रयास काम ही ना आए। और दूसरी बात ये कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमें इसे लागू करना है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि जो छोटे-छोटे स्तर हैं, जैसे कि राष्ट्रीय स्तर है और राष्ट्रों में भी क्या क्षेत्रीय स्तर है, तो वहाँ तक इसकी पहल को पहुँचाना है। तो इसके लिए हमें एक पूरा सिस्टम चाहिए होगा, एक तंत्र चाहिए होगा। तो ये संस्थागत तंत्र बनाए जाने की जो आवश्यकता है, इसको अनुशंसित किया जाता है। अब इसके बाद क्या होता है, वर्ष उन्नीस सौ बानवे का जो समय था जब शुरुआत में पृथ्वी शिखर सम्मेलन हुआ था, तो उसमें संयुक्त राष्ट्र महासभा ने संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी जो इकोसोस कहा जाता है, उसके एक कार्यात्मक आयोग के रूप में सतत विकास से संबद्ध जो संयुक्त राष्ट्र आयोग था यानी सी ए डी जिसे आप कहते हैं, सी ए डी, इसका सृजन किया, जिसे कि पर्यावरण और विकास पर रियो घोषणा के कार्यान्वयन होने की प्रगति की समीक्षा करने के अधिदेश के आधार पर दिया गया था। कहने का मतलब ये है कि जो रियो घोषणा हुई थी उसमें कितनी ग्रोथ हुई, उसमें कितनी अचीवमेंट्स मिली और क्या हमें नहीं मिला, तो ये समीक्षा करना भी आवश्यक था, तो इसी उद्देश्य से लाया गया था। अच्छा, एक चीज़ और इसमें कही गई है कि सतत विकास से संबद्ध जो संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन था यूएनसीईडी, इसका आयोजन 20 से 22 जून 2012 तक, यह समय आप देख रहे हैं, 20 से 22 जून 2012 तक एक बार फिर से रियो डी जेनेरियो में होता है। शुरुआती जो था वो भी रियो डी जेनेरियो में हुआ था, बीच वाला जोहान्सबर्ग में, और ये वाला फिर से ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में होता है। और इस सम्मेलन का आयोजन उन्नीस सौ बानवे में जो रियो डी जेनेरियो में आयोजित अर्थ समिट थी यानी पृथ्वी शिखर सम्मेलन था, उसके 20 वर्ष बाद किया गया और इसीलिए इसको कहा जाता है रियो प्लस ट्वेंटी, बीस साल बाद। मतलब जो मूल शिखर सम्मेलन था उसमें आप 20 जोड़ दीजिए। और इसमें क्या है, रियो प्लस ट्वेंटी जो सतत विकास के प्रति प्रतिबद्धता है उसको जाहिर किया गया और निरंतरता के संदर्भ में वैश्विक कार्रवाई को बढ़ावा देने के लिए नई रूपरेखाओं की तलाश की प्रक्रिया में वैश्विक समुदाय के लिए एक महत्वपूर्ण अवसर के तौर पे इसको देखा गया। तो कुल मिलाकर ये आगे का कदम था। और 2012 का जो ये शिखर सम्मेलन था, इसके उद्देश्य क्या है, यहाँ पॉइंट वाइज दिया हुआ है ताकि आप बेहतर समझें। तो पहला बिंदु आपको बताता है कि सतत विकास के लिए नवीकृत, ठीक है, नवीकृत राजनैतिक प्रतिबद्धता को सुनिश्चित करना। जब तक राजनैतिक प्रतिबद्धता इसमें नहीं जुड़ेगी तब तक सही तरीके से क्रियान्वयन नहीं हो सकता है, क्योंकि राजनीति ही ज़्यादातर देशों का संचालन करती है। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो उद्देश्य था उसमें रियो सम्मेलन के बाद हुई प्रगति तथा निष्कर्षों के कार्यान्वयन की कमियों का आकलन करना। कहाँ पर कमियाँ रह गई, जब हम कोई भी चीज़ लागू करते हैं, उसे इम्प्लीमेंट करते हैं, तो उसके इम्प्लीमेंटेशन में, उसके कार्यान्वयन में कहाँ पर फॉल्ट रह गया है या कहाँ पे कुछ कमी रह गई है, उसको हम पता करते हैं। और जब कमी पता लग जाती है तो उसको दूर करने का प्रयास करते हैं। तो वो चीज़ है। और नई उभरती चुनौतियों का समाधान करना, क्योंकि चुनौतियाँ हमेशा एक जैसी नहीं रहती हैं। पर्यावरण के सामने जो दस साल पीछे चुनौतियाँ थीं वो अब नहीं है।
मतलब उनका और जो बड़ा रूप है, विकराल रूप है, वो सामने आ गया है। तो चुनौतियाँ हमेशा बदलती रहती हैं और इस कंडीशन में जो नई उभरती चुनौतियाँ हैं उनको वहीं पर मसल देना, समाप्त कर देना, ये भी इसका उद्देश्य है। और इसके कुछ विषय थे, विषय मतलब आप थीम कह सकते हैं। तो पहला तो ये था कि सतत विकास और गरीबी उन्मूलन के संदर्भ में ग्रीन इकोनॉमी, ये ग्रीन इकोनॉमी शब्द जो है ये काफ़ी चर्चा में रहता है, था भी और है भी। इसके साथ साथ सतत विकास के लिए संस्थागत रूपरेखा। तो वर्ष 2000 बाद के 2010 के बाद से अनेक जो अंतःक्रियात्मक बैठकें हैं वो होती हैं। ऐसा नहीं है कि 2010 के बाद हम 2012 तक साइलेंट मोड में बैठे रहते हैं, या उन्नीस सौ बानवे में हमने एक सम्मेलन ऑर्गेनाइज कर लिया, उसके बाद 2002 तक हम कुछ नहीं करते हैं। बीच में बहुत सारी छोटी-छोटी जो बातचीतें बातचीत है या सलाह मशवरा होता है वो चलता रहता है। तो अंतःक्रियात्मक बैठकें होती हैं जिसमें कि बहुत सारे जो इसके मेंबर्स हैं और हस्ताक्षर करता है, पक्षधारी हैं, वो इसमें शामिल होते हैं। तो दो बैठकों का आयोजन तो सचिवालय में ही किया गया, ये तैयारी से जुड़ी हुई थी। पिछले कुछ महीनों के दौरान, मतलब ये बीते हुए समय की बात की जा रही है, विभिन्न देशों ने विषय वस्तु से संबद्ध अनेक उच्च स्तरीय बैठकों का आयोजन किया। अब देश जो है वो अपने स्तर पर प्रयास करेंगे, क्योंकि यहाँ जो टारगेट दिए गए हैं वो अंतर्राष्ट्रों को ही निभाने हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्हें घोषित किया गया है, लेकिन हर राष्ट्र की अपनी आवश्यकताएं हैं, अपनी स्थितियाँ हैं, अपनी परिस्थितियाँ हैं। अब भारत में जो सिचुएशन है पर्यावरण के प्रति, जितना पॉपुलेशन का दबाव है वो बाकी देशों में नहीं है, मतलब जो कम जनसंख्या वाले देश वहाँ की समस्याएँ दूसरी हैं। तो ऐसे में जब सबकी समस्याएँ दूसरी हैं तो राष्ट्रीय स्तर पर अपना योगदान, मतलब अपने तरीके से काम करने की ज़रूरत। तो इनका जो मैटर था वो अलग था, मतलब सतत विकास के लिए प्रयास करना है तो अलग-अलग तरीके से करना है। तो इनकी उच्च स्तरीय बैठकें आपस में सलाह मशवरे के लिए, और कुल मिलाकर इस पर आपस में सर्वसम्मति और समझबूझ को बढ़ावा देना, ये इसका उद्देश्य था। भारत इस प्रक्रिया और अक्टूबर 2011 में आयोजित जो दिल्ली की मंत्री स्तरीय संवाद था उसमें सक्रिय रूप से शामिल रहा है। तो भारत सक्रिय योगदान तो दे रहा है, लेकिन भारत के सामने सबसे बड़ी चुनौ-, चुनौती है उसकी पॉपुलेशन। ज्योग्राफिकल एरिया हमारा उतना नहीं है जितना कि दुनिया में बाकी सात देशों का है, लेकिन अगर पॉपुलेशन वाइज देखें तो हम लोग पहले ही नंबर पे समझ लीजिए, क्योंकि चीन बहुत समय तक आगे नहीं रहेगा इस मामले में, पहले स्थान पे हम ही आने वाले हैं। तो जनसंख्या हमारे पास सबसे ज़्यादा और ज़मीन जो है वो उतनी है नहीं। तो ऐसे में जो जितने भी प्राकृतिक संसाधन हैं, पर्यावरण के जितने भी घटक हैं, उन पे बहुत प्रेशर पड़ने वाला है, पड़ भी रहा है और आगे और ज़्यादा पड़ेगा। तो ये नतीजा क्या होगा? विनाश ही होगा इसका। पर्यावरण के संरक्षण के लिए हम लाख हाथ पैर मार लें, लेकिन सुधार नहीं हो सकता जब तक कि जनसंख्या को हम नियंत्रित नहीं करेंगे। और नियंत्रित भी अगर कर लिया, मान लीजिए कि जन्म और मृत्यु दर बराबर हो गई, ऐसी स्थिति आ गई कि जितने पैदा हुए उतने मर भी रहे, फिर भी जो पहले से पैदा हो गए हैं उनका क्या कीजिएगा? उनको समायोजित करने में बहुत वर्ष लगेंगे और उतने में पर्यावरण का कितना विनाश होगा कोई नहीं जानता।
तो कुल मिलाकर हरित अर्थव्यवस्था और समावेशी विकास विषय पर विशेष बल दिया गया था और इसमें 11 देशों और 9 बहुपक्षीय संगठनों ने भाग लिया था। अब आगे की बात ये कहती है कि इसके अतिरिक्त विश्व के पाँच भौगोलिक क्षेत्रों में भी इकोसोस यानी जो पीछे संगठन आपने देखा उसके तत्वाधान में क्षेत्रीय तैयारी बैठकों का आयोजन किया गया और इन बैठकों के निष्कर्ष के आधार पर एक दस्तावेज तैयार हुआ और रियो प्लस ट्वेंटी के दौरान इसको पारित किया गया। तो ये सारी बातें पीछे दिखाई दी। अच्छा, इसमें काम की बात यहाँ पे है कि 25 से लेकर 27 जनवरी 2012 को शून्य मसौदा जो था उस पर आरंभिक चर्चा होती है। उसके बाद संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में अब तक अनौपचारिक और अनौपचारिक वार्ताओं के तीन दौर पीछे ही हो चुके थे। मतलब ये आरंभिक चर्चा शुरू होती है उससे पहले ये घटित हो चुका था। तो जो पिछली वार्ता थी ये पीछे की ही बात हो रही है, ऐसा नहीं कि ये कोई करंट अफेयर का मुद्दा है, ये पर्यावरण के टॉपिक हैं, मतलब जो स्टैटिक जीके होता है उसे आप समझ सकते हैं। तो 2 जून 2012 को पहली मतलब ये पिछली वार्ता हुई और उसके बाद फिर 13 से लेकर 15 जून 2012 में रियो में किया गया जो तीसरी बैठक का आयोजन है। इस प्रकार से है। यहाँ जो जाएगा लिखा हुआ है ना उससे आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि यह आगे होगा, ये बीत चुका है, पीछे हो चुका है। और 20 से लेकर 22 जून 2012 में आयोजित किए जाने वाले शिखर सम्मेलन में जो पूर्व अतिरिक्त चर्चा है वो की गई। तो चर्चाओं का दौर चलता रहा और यहाँ से प्रश्न नहीं बनने वाला, ठीक है। <laughs> ये जो है ना इसमें सिर्फ तारीखें तारीखें दी हैं, तो चर्चा जो होती है ना तो वो तो चलती रहती है, कितने क्वेश्चन उससे बनेंगे, क्वेश्चन कहाँ से बन सकता है, तो इसकी जो थीम है वहाँ से बन सकता है। पूछा जा सकता है कि इसमें किन विषयों पर ध्यान केंद्रित किया गया। और विकासशील देशों का ऐसा मानना है कि रियो सिद्धांतों द्वारा परिभाषित जो सतत विकास है और इसकी तीन आधारशिलाएं जैसे कि आर्थिक, सामाजिक और पर्यावरणीय आधार पर जो वैश्विक विकास मार्ग है उसको परिभाषित करने की प्रक्रिया जारी रहनी चाहिए। अब ये तो जो विकासशील देश हैं वो कहेंगे ही कि प्रक्रिया जारी रहनी चाहिए, लेकिन उस पर वो अमल कितना कर रहे हैं ये सोचने का विषय है। साथ में ये भी है कि हरित अर्थव्यवस्था जो है इसमें भारत का नज़रिया क्या होना चाहिए। तो भारत का नज़रिया अनिवार्यतः गरीबी उन्मूलन है। पहली चीज़ तो यह है कि पॉपुलेशन का पूरा खदान है हमारे पास, ढेर है, और उसमें भी जब ज़्यादा जनसंख्या होगी तो सबकी आवश्यकताएं देश नहीं पूरी कर पाएगा, चाहे जितना भी कोशिश कर ले। तो इस कंडीशन में गरीबी पैदा होगी। गरीबी पहले भी थी हमारे देश में, मतलब ये 600 से लेकर 800 साल की जो गुलामी है ये हमें इतना झिझोड़ चुकी थी कि गरीबी तो पहले भी थी। आज़ादी जब मिली तो उसके बाद तमाम चुनौतियाँ थीं, आर्थिक चुनौतियाँ सबसे बड़ी थी, पेट भरने का संकट, अकाल, महामारी, तमाम बाहर से युद्ध हो रहे थे, तो उनसे हमने निजात पाई एक हद तक, लेकिन गरीबी को छोड़ नहीं पाए। और एक बड़ा जो इकोनॉमिकल डिवाइड है वो पैदा होता गया, मतलब अमीर तबका और अमीर होता गया और जो गरीब हैं वो और गरीब होते चले गए। बाद में ग्लोबलाइजेशन जब स्टार्ट होता है तो ये और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इस कंडीशन में गरीबी उन्मूलन बहुत बड़ा चैलेंज है। और उसके साथ साथ खाद्य सुरक्षा, सभी के लिए खाद्यान्न उपलब्ध हो, किसी के पास इतना है कि वो खाकर फेंक रहा है और कुछ ऐसे हैं जो कूड़े में से बीन रहे हैं तब भी उनका पेट नहीं भर रहा है। अब इसके बाद आधुनिक ऊर्जा सेवाओं और रोजगार सृजन जैसी जो तात्कालिक प्राथमिकताएं होती हैं, मतलब ये बेसिक रिक्वायरमेंट है जो कि किसी भी देश के लिए ज़रूरी है, विशेष रूप से जो विकासशील देश है। मतलब विकासशील देश है तो वहाँ गरीबी होगी, ये तय बात है। खाद्य सुरक्षा एक संकट के तौर पे वहाँ होगी, मतलब खाद्य का संकट होगा। आधुनिक ऊर्जा सेवाएँ वहाँ पे पर्याप्त उपलब्ध नहीं होंगी, लोगों की पहुँच वहाँ तक नहीं होगी, रोजगार नहीं होगा, बेरोजगारी फैली है जैसे अपने देश में वैसी फैली रहेगी। और तात्कालिक जो प्राथमिकताएँ हैं इसी तरह की हैं, तो इनसे संबंधित चीज़ों पर चर्चा की जाए, ये भारत की प्रतिबद्धता है। अब भारत का मानना है कि हरित अर्थव्यवस्था एक गतिशील विचारधारा है, तो डायनेमिक तो है, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन इस पर अमल हो सके। उद्देश्य क्या है? निरंतरता के साथ गरीबी उन्मूलन की दिशा में जो क्रियाकलाप या कार्यकलाप है उनको बढ़ावा देना। तो कुल मिलाकर पर्यावरण को हमने अर्थव्यवस्था से जोड़ रखा है और जोड़ना भी चाहिए, क्योंकि पर्यावरण को नुकसान भी हमने कैसे पहुंचाया। जो इंडस्ट्रियल एज या इंडस्ट्रियल एरा स्टार्ट हुई अपनी दुनिया में, मतलब यूरोप में ये पहले स्टार्ट होती है और बाद में पूरी दुनिया में फैल जाती है, तो उसमें हमने किया क्या? प्रकृति से संसाधन लिए, जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका इस्तेमाल किया और उससे अपनी इकोनॉमिकल कंडीशन को मजबूत किया। तो यहाँ अर्थव्यवस्था और पर्यावरण तो पहले से ही आपस में जुड़े हुए हैं और ये जो आर्थिक विकास है ये पर्यावरण को निगलता जा रहा है, तो इसीलिए बात होती है ग्रीन इकोनॉमी की। और भारत का मानना है कि हरित अर्थव्यवस्था पर किसी भी प्रकार की समझ से पहले समान परंतु साझे विभिन्न दायित्वों के सिद्धांत पर निश्चित तौर पे ध्यान दिया जाना चाहिए। तो ये भारत का मानना है। अब रियो प्लस ट्वेंटी क्या कहता है? रियो प्लस ट्वेंटी को यह सतत विकास, मतलब ये जो सम्मेलन था बीस साल बाद अर्थ समिट के आयोजित हुआ था, तो सतत विकास को वैश्विक कार्यसूची के केंद्र में लाने का अवसर मानता है। और हरित अर्थव्यवस्था की विचारधारा के अंतर्गत विभिन्न देशों की क्षमताओं पर भी ध्यान रखना आवश्यक है। ऐसा नहीं है कि हम हर देश के लिए एक ही जो प्रोफार्मा है या एक ड्राफ्ट है वो लागू कर सकते हैं। हर देश की अपनी स्थितियां हैं, अपनी परिस्थितियां हैं। हरित मॉडल को औपचारिक रूप से लागू करने की जो जल्दबाजी है उसमें एक, एक ऐसे नए अंतर्राष्ट्रीय मानदंड की रूपरेखा बन जाती है जिससे कि शायद अन्य प्रकार के जो विकास मॉडल हैं वो अवैध हो जाएं। क्योंकि एक नया नियम जब आप ले आते हैं तो बहुत सारे पुराने नियमों को हटाना पड़ता है। तो जो अर्थव्यवस्था की पुरानी अवधारणाएं चल रही हैं ये उसके विपरीत होगा, क्योंकि अभी तक तो हमने विनाश के रास्ते से ही विकास करना सीखा था, लेकिन अभी हम क्या कर रहे हैं, सतत विकास की बात कर रहे हैं। ये जो ग्रीन इकोनॉमी है ये भी असल में किससे जुड़ा है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट से। तो इस कंडीशन में हम पर्यावरण के साथ साथ रहकर विकसित होने की बात कर रहे हैं। तो ये पिछले वाले नियम से तो अपोजिट है ही है, और इसलिए यहाँ जो पिछले विकास के मॉडल थे वो अवैध हो जाएंगे अगर इसे लागू किया गया। हालांकि ये अच्छी बात है। थोड़ा सा भारतीय कला और संस्कृति को देख लेते हैं। भारत के प्रमुख मंदिरों की सूची दे रखी है। मंदिर का नाम है, स्थिति है मतलब स्थान, और किसको समर्पित है, मतलब मंदिर है तो किसी न किसी देवता या देवी का होगा, और किसके द्वारा बनवाया गया है। आजकल लोग मंदिर बनवाते हैं तो उस पर शिलापट लगवाना नहीं भूलते हैं। ये भले ना लिखवाएं कि कौन से भगवान जी का मंदिर है, लेकिन ये ज़रूर लिखवा देते हैं कि किसके द्वारा इसका शिलान्यास किया गया, किसने इसको बनवाया। पूरा अपने नाम और खानदान की वंशावली लिखवाने में चूकते नहीं हैं। यहाँ तक कि फर्श में टाइल्स लगवाएंगे तो वहाँ भी एक टाइल्स ऐसी लगवाएंगे जिस पे लिखा रहेगा कि सौजन्य से फलाने।
है ना? तो ये इंसान की प्रवृत्ति है। भगवान इंसान से कभी नहीं कहते कि मंदिर बनवाओ और उसमें शिलापट लगवाओ, ये सब उसके दिमागी फितूर है। तो कुल मिलाकर ये मंदिर का नाम, और राजा महाराजा भी बनवाते थे तो उसमें से बहुत सारे राजा तो धार्मिक प्रवृत्ति के होते थे, मतलब धर्म में उनकी इतनी आस्था होती थी कि वो अपनी संपत्ति और अपने सामर्थ्य का एक बड़ा हिस्सा खर्च करके मंदिर इत्यादि बनवाते थे या धर्म, धर्मार्थ के काम करते थे। लेकिन बहुत से राजाओं को शोबाजी का शौक होता था तो वो अपना दिखावा करने के लिए भी बनवा देते थे। मंदिर ही नहीं, बहुत तरह के विजय स्तंभ भी बनवाए जाते थे। लड़ाई जीत कर आए तो अपना पुरुषार्थ दिखाने के लिए एक स्तंभ बनवा दिया। अब उसका कोई औचित्य नहीं, वो राजकोष से निकला हुआ पैसा है और जनहित के काम में नहीं गया, बल्कि एक स्तंभ बनाने में खर्च हो गया। हालांकि बाद में यही हमारी धरोहर बन गई। जितनी भी प्राचीन इमारतें हैं, स्थापत्य हैं, उनको हम अपनी हेरिटेज के तौर पे देखते हैं। तो है तो भव्य, देखने में अच्छा लगता है, लेकिन उसका कोई सार्थक उद्देश्य नहीं निकला। अब यहाँ देखिए आपकी वेंकटेश्वर मंदिर बना है, जिसे कि सात पहाड़ियों का मंदिर कहा जाता है, बहुत भव्य है और ये चित्तूर जिले में है, आंध्र प्रदेश में, तिरुपति वाला क्षेत्र। भंगा, यहाँ पे भगवान श्री वेंकटेश्वर की मूर्ति है, ये भगवान विष्णु के अवतार हैं, वेंकटेश भी उन्हें कहा जाता है। और राजा तोंडाईमान ये तमिल शासक थे जो कि चोल वंश से संबंधित थे, मतलब चोल राजाओं से ही संबंधित थे, तो इनके द्वारा इसको बनवाया गया। इसके बाद वराह लक्ष्मी नरसिंह मंदिर, जिसे कि सिंहचलम मंदिर भी कहा जाता है, ये सिंहचलम पहाड़ी पर है आंध्र प्रदेश में, और यहाँ पे नाम से स्पष्ट है वराह लक्ष्मी, यानी ये लक्ष्मी नारायण का ही मंदिर है और भगवान विष्णु की यहाँ वराह मूर्ति है। वराह अवतार उन्होंने धारण किया था क्यों? हिरण्याक्ष का वध करने के लिए, जो कि पृथ्वी का अपहरण करके उसे जल में छिपा देता है, तो उसे मार कर वो पृथ्वी को मुक्त करते हैं। तो ये जंगली सुअर यानी वराह का रूप धारण करते हैं, तो ये प्रतिमा यहाँ पे स्थापित है। इसके बाद ब्रह्म रामा मल्लिकार्जुन मंदिर जो है ये श्रीशैलम में है, ये ज्योतिर्लिंग है, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग कहा जाता है। मल्लिका माता पार्वती को और अर्जुन भगवान शिव को कहा जाता है। तो ये भगवान शिव और माता पार्वती का मंदिर है। सातवाहन वंश का यहाँ पे अभिलेखीय प्रमाण मिलता है, ठीक है, मतलब ये लिखित साक्ष्य है। और विजयनगर साम्राज्य से भी ताल्लुक जोड़ दिया गया, तो यहाँ के जो राजा थे हरिहर, हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी, ये आपने पढ़ा है। तो राजा हरिहर के शासनकाल के दौरान इसका परिवर्धन किया गया, इसे और ज़्यादा मॉडिफाइड किया गया। सूर्य नारायण मंदिर को आप देख रहे हैं, ये अरसावल्ली आंध्र प्रदेश में है, इसे अरसावल्ली का सूर्य मंदिर भी कहा जाता है। नाम से स्पष्ट है ये भगवान सूर्य का मंदिर है। और देवेंद्र शर्मा नाम के जो शासक थे सातवीं शताब्दी ईस्वी में, उन्होंने इसे बनवाया था। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर ये नेल्लोर आंध्र प्रदेश में स्थित है, बारहवीं शताब्दी में बना हुआ है। और भगवान रंगनाथ, रंगनाथ भगवान विष्णु को कहा जाता है, उनका जो शैया, शेष शैया पर लेटा हुआ रूप है वो यहाँ पर है। इसके बाद आगे चलते हैं, विश्राम की मुद्रा उनकी वही है, योग निद्रा वाली, एक हाथ से अपने मस्तक को ऐसे टेके हुए हैं, शेषनाग की सैया पर लेटे हैं, माता लक्ष्मी उनके चरण सेवा कर रही हैं। वीरभद्र मंदिर ये भगवान शिव का है। वीरभद्र जो है वो भगवान शिव के अंशावतार हैं, रुद्र जैसे। तो आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम जिले में लेपाक्षी में ये स्थित है और विरूपन्ना नायक और वीरन्ना के द्वारा इसको बनवाया गया। ये दोनों भाई थे जो कि विजयनगर साम्राज्य के अधीन गवर्नर हुआ करते थे और ये पचा पंद्रह सौ तीस में बना हुआ है। ध्यान दीजिएगा इसका समय।
इसके बाद और भी है। यहाँ पे मालिनी थन को आप देख रहे हैं, ये देवी का मंदिर है। मालिनी जो है ये देवी पार्वती और देवी दुर्गा का पर्याय होता है। तो शक्ति रूप में देवी दुर्गा की यहाँ प्रतिमा है और ये ब्रह्मपुत्र नदी का जो उत्तरी तट है, पूर्वोत्तर का ये है, अरुणाचल में स्थित है। चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में बनाया गया था। इसके बाद वैसे भी पूर्वोत्तर में जब आप जाएंगे ना तो वहाँ देवी के मंदिर आपको ज़्यादा मिलेंगे। कामाख्या मंदिर ये तो आप जानते ही हैं, ये शक्तिपीठ है और माँ कामाख्या यहाँ पे मौजूद हैं, जो कि प्रजनन क्षमता और उर्वरा की देवी। कामरूप ये का मतलब असम का पुराना नाम शोणितपुर हुआ करता था और उससे भी पहले इसे कामरूप के नाम से जाना जाता था। यहाँ मायावी लोग रहा करते थे, जिन्हें कि असुर कहा जाता था। तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं। आपने महाभारत का जब प्रसंग सुना होगा तो उसमें भगदत्त नाम का एक राजा था जो कि असुरों का राजा था और वो कामरूप का ही नरेश था। उसके पास एक बहुत ही मायावी हाथी था। बाद में होता यह है कि भीम उसका वध कर देते हैं। तो कुल मिलाकर कामाख्या मंदिर को आप देख रहे हैं, ये गुवाहाटी में है, असम में पश्चिमी भाग जो है नीलांचल पहाड़ी, वहाँ पे ये स्थित है। आठवीं से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के, के आसपास का ये बना हुआ है। यहाँ आप सोच रहे होंगे कि आठवीं से लेकर सत्रहवीं तक कैसे बन सकता है, तो एक मंदिर में बहुत सारे लोगों का योगदान होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आपके परदादा ने मंदिर बनवाया, आपके दादा ने उस पर गुंबद बनवा दिया और आपके पिताजी ने क्या किया, उसके चारों ओर एक प्रासाद यानी एक बरामदा खड़ा कर दिया और आपने उसमें टाइल्स लगवा दी। तो हुआ ना इतने, इसमें कई सारी पीढ़ियों का योगदान। तो वैसे ही यहाँ भी होता है। इसके बाद उमानंद देवलोई को आप देखिए, ये जो है ये गुवाहाटी में है, ब्रह्मपुत्र नदी पर, ये असल में असम में है, पहले तो आप जान लीजिए। उमानंद का मतलब कौन, तो भगवान शिव, उमा मतलब माता पार्वती और नंद मतलब उनके स्वामी, यहाँ स्वामी से तात्पर्य है। तो और ये पीकाक द्वीप पर स्थित है। अहोम राजा गदाधर सिंह के सौजन्य से इसको बनवाया गया था सोलह सौ इक्यासी से लेकर छियानवे के बीच में। इसके बाद नंबर आता है नवग्रह मंदिर का, और ये जो नवग्रह मंदिर है ये भी गुवाहाटी असम में ही स्थित है, चित्रसाल की पहाड़ी पर पड़ता है। नवग्रहों की यहाँ पर विग्रह रखे हुए हैं, नवग्रह मतलब जो ज्योतिष के हिसाब से नवग्रह है। अठारहवीं शताब्दी का जो उत्तरार्ध था उस समय अहोम राजा थे राजेश्वर सिंह, उन्होंने इसे बनवाया था। इसके बाद नेगो रितिंग, ये शिव देउल मंदिर कहा जाता है, देरगांव में है, मतलब असम में है, भगवान शिव का मंदिर है और अहोम राजाओं के द्वारा इसको बनवाया गया था। लेकिन इसका जो शुरुआती अवशेष मिलता है या इसका स्वरूप मिलता है उसका पता नहीं है कि किसने निर्माण करवाया था। वो आठवीं से लेकर नौवीं शताब्दी के आसपास का हो सकता है, लेकिन बाद में मध्यकाल में सोलह सौ सत्तासी में इसको रिपेयर करवाया जाता है, इसका जीर्णोद्धार होता है, तो वो काम अहोम राजा करवाते हैं। इसके बाद हराग्रीव माधव मंदिर को आप देख रहे हैं, ये हाजो असम में है, मोनीकूट की पहाड़ी पर है। नरसिंहा का यहाँ पे, नरसिंह का अवतार जो है उनका यहाँ पे मूर्ति है। और आप जानते हैं कि नरसिंह अवतार किसका था, भगवान विष्णु का था। तो वर्तमान मंदिर संरचना का निर्माण कराने वाले राजा रघुदेव नारायण हैं और इन्होंने करवाया था पंद्रह सौ तिरासी में इसका निर्माण। कुछ इतिहासकारों के हिसाब से ऐसा मानना है कि पाल वंशी राजाओं के द्वारा इसको शुरुआत में बनवाया गया था, तो इसमें कंफर्म नहीं है। इसके बाद मुंडेश्वरी देवी मंदिर को आप देख रहे हैं, ये कैमूर जिले में पड़ता है, मतलब ये बिहार वाले एरिया में पड़ता है। भगवान शिव और शक्ति का ये मंदिर है, मतलब माता पार्वती और भगवान शिव का। 105 ईस्वी में इसको बनवाया गया था। सोमनाथ मंदिर तो आप जानते ही हैं, गुजरात में है, वेरावल वाला क्षेत्र, भगवान शिव का ज्योतिर्लिंग है ये। और पहला मंदिर किसी अज्ञात व्यक्ति के द्वारा बनवाया गया था और दूसरा वाला उसी स्थान पे बनवाया जाता है। अज्ञात व्यक्ति में पौराणिक कहानी है, शिव पुराण आप पढ़ेंगे तो उसमें दिखाया गया है कि चंद्रमा को किस प्रकार से श्राप मिलता है और उन्हें क्षय रोग पकड़ लेता है, मतलब टीबी से ग्रसित हो जाते हैं। और उसके बाद तब उनका शरीर निरंतर क्षय होने लगता है, घटने लगता है, तो वो भगवान शिव की आराधना करते हैं। वही समुद्र के किनारे गुजरात में वो एक शिवलिंग की स्थापना करते हैं और आराधना करते हैं। तो भगवान शिव उन्हें प्रकट होकर वरदान देते हैं कि तुम्हारा क्षय तो होगा लेकिन फिर अपने आकार को प्राप्त कर लोगे, और उन्हें अपने मस्तक पर धारण करते हैं ताकि जो क्षय रोग है उससे उन्हें राहत मिल सके। तो यहीं पर वो विराजमान हो जाते हैं, मतलब अपने ज्योतिर्लिंग के तौर पे। तो इसलिए ये सोमनाथ मंदिर वहाँ पे, सोम जो है चंद्रमा को कहा जाता है, तो ये सोमनाथ इसी पर नाम पड़ा हुआ है। बाद में ये बहुत भव्य मंदिर बन जाता है और मध्यकालीन जो बाहर से आने वाले आक्रमणकारी थे उनका शिकार बन जाता है। इसके बाद द्वारकाधीश मंदिर है, ये द्वारका में है, मतलब गुजरात में है, और भगवान कृष्ण का ये मंदिर है। लगभग ये 2200 साल पुराना है और ये लगभग है, मतलब करीब करीब ये 3000 साल पुराना है। और असली द्वारिका को कहा जाता है कि वो पानी के अंदर डूब गई, जलस्तर बढ़ गया। बहुचरा माता को देखिए, ये मंदिर जो है ये मेहसाणा जिला में पड़ता है। बहुचर माता यहाँ पे देवी का ये स्वरूप है और बहुचराजी शहर है। सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में बना था। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग द्वारका में है, गुजरात में, भगवान शिव का है। ज्योतिर्लिंग जो द्वादश ज्योतिर्लिंग है आपको पता होने चाहिए। मोडेरा का सूर्य मंदिर मोडेरा में ही है, ये गुजरात वाली जगह है, सूर्यदेव का मंदिर है। चालुक्य वंश के जो राजा थे भीम प्रथम, उनके शासनकाल के दौरान करीब एक हज़ार छब्बीस सत्ताईस में इसको बनवाया गया था। भोरमदेव मंदिर को आप देख रहे हैं, ये चौरा गांव छत्तीसगढ़ में है, भगवान शिव का मंदिर है और एक हज़ार नवासी में बना था। दंतेश्वरी मंदिर को देखिएगा, ये दंतेवाड़ बस्तर जिला में पड़ता है, माने छत्तीसगढ़ की बात हो रही है। दंतेश्वरी देवी यहाँ पर विराजमान है, चौदहवीं शताब्दी में इसको बनवाया गया था। इसके बाद नंबर आता है महामाया मंदिर का, और महामाया मंदिर है रत्नपुर छत्तीसगढ़ में। यहाँ देवी लक्ष्मी और सरस्वती एक साथ विराजमान है। कहा जाता है कि देवी लक्ष्मी जहाँ होती है वहाँ सरस्वती टिकती नहीं है, और सरस्वती जहाँ निवास करती है वहाँ देवी लक्ष्मी बहुत समय तक स्थायी नहीं रहती। तो यहाँ पर दोनों जने एक साथ हैं, यानी विद्या और बुद्धि, और माफ कीजिएगा विद्या और संपदा। अब इसके बाद रत्नपुरा के जो कलचुरी राजा हैं रत्नदेव, उनके शासनकाल के दौरान बारहवीं से लेकर तेरहवीं शताब्दी के दौरान इसको बनवाया गया था। ये जो समय है ना, इसको आप ध्यान दीजिएगा, और साथ में जो बनवाने वाले शासक हैं उनका नाम। ज्वालामुखी देवी का मंदिर जो है ये कांगड़ा जिला हिमाचल में पड़, पड़ता है। देवी ज्वालामुखी यहाँ पे विराजमान है। बाबा बालकनाथ का मंदिर ये हमीरपुर जिला हिमाचल प्रदेश में है। कलयुग में ये भगवान शिव के अवतार माने जाते हैं। वैद्यनाथ मंदिर ये झारखंड में पड़ता है, पहले बिहार में था, अभी झारखंड में चला गया है, भगवान शिव का मंदिर है। और देखिए दुर्गा मंदिर ये एहोल का है। वैसे तो अपने देश में तमाम दुर्गा मंदिर हैं, देवी दुर्गा के मंदिर, लेकिन ये वाला जो दुर्गा मंदिर है ये एहोल का है और ये चालुक्य वंश के शासकों द्वारा सातवीं से लेकर आठवीं शताब्दी में बनवाया गया था। विरूपाक्ष मंदिर को देख लीजिए, ये हम्पी में पड़ता है, भगवान शिव का ये रूप है और विजयनगर साम्राज्य के जो शासक थे उनके सौजन्य से बारंबार इसको बनवाया जाता है। विट्ठल स्वामी मंदिर जो है ये भगवान विष्णु का मंदिर है, विट्ठल उन्हें ही कहा जाता है, और ये हम्पी में है, कर्नाटक में है। पंद्रहवीं से लेकर सोलहवीं शताब्दी में विजयनगर साम्राज्य के ही सौजन्य से इसको बनवाया जाता है। वैसे तो उधर के ज़्यादातर शासक आप देखेंगे, मतलब दक्षिण भारत के, तो शैव मतावलंबी हैं, लेकिन उसमें से कुछ वैष्णव मत के उपासक थे और कुछ ऐसे थे जो कि वैष्णव मत को भी उतना ही संरक्षण देते थे। अब इसके बाद होलसहेश्वर मंदिर को आप देख रहे हैं, ये हलीविड्डू मतलब हैलीबीट कहा जाता है, कर्नाटक का है, वहाँ पे स्थित है। भगवान शिव का मंदिर है, होलसे शासकों के द्वारा ही इसको बारहवीं शताब्दी के आसपास बनवाया गया था। भारत के बाहर स्थित कुछ प्रसिद्ध मंदिर है, उनको देख लीजिए। तो अंकोर वाट का मंदिर है, ये कंबोडिया में है, और प्रवनन मंदिर है, ये जावा इंडोनेशिया में पड़ता है। पशुपतिनाथ का मंदिर तो आप जानते ही हैं, काठमांडू नेपाल में है, भगवान शिव का है। इसके अलावा प्रेम विहार मंदिर ये कंबोडिया का है, कटास राज मंदिर ये पाकिस्तान का है, और मुल्तान का जो आदित्य सूर्य मंदिर है ये पाकिस्तान में ही है। मुन्नेश्वरम मंदिर ये श्रीलंका में है। कुछ बाहर जो भारत से बाहर मंदिर है, आस्था का केंद्र है, उनके नाम दे रखे हैं। द्वादश ज्योतिर्लिंगों की चर्चा पीछे हुई थी, यहाँ दे रखा है, इसे आप देखें। तो पहला ज्योतिर्लिंग सोमनाथ सौराष्ट्र प्रांत में पड़ता है। प्रांत के लिहाज से अभी तो गुजरात ही है, लेकिन एक समय में जो मौर्य वंश था उस समय सौराष्ट्र भी एक प्रांत हुआ करता था। तो कुल मिलाकर सौराष्ट्र क्षेत्र में पड़ता है, गुजरात राज्य है। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग ये जामनगर में है, गुजरात में ही है। मल्लिकार्जुन जो है श्रीशैलम क्षेत्र में स्थित है, ये आंध्र प्रदेश राज्य है। महाकालेश्वर उज्जैन में है, मध्य प्रदेश। ओंकारेश्वर जो है ये भी मध्य प्रदेश में है, खंडवा जिला पड़ता है। काशी विश्वनाथ जो है ये वाराणसी काशी में ही है, उत्तर प्रदेश। और केदारनाथ महादेव जो है ये उत्तराखंड के हैं, केदारनाथ जगह का भी नाम हो गया। और वैद्यनाथ मंदिर ये झारखंड में पड़ता है, ध्यान दीजिएगा, बिहार में नहीं, देवघर। रामेश्वरम जो है ये तमिलनाडु में है। इसके बाद घृष्णेश्वर या घुष्मेश्वर इन्हें कहा जाता है, ये औरंगाबाद में पड़ता है। औरंगाबाद में जो एलोरा है ना, उसी के पास में, महाराष्ट्र में। त्र्यंबकेश्वर मंदिर ये महाराष्ट्र में पड़ता है, नासिक। और भीमाशंकर ये पुणे में है, महाराष्ट्र में ही स्थित है। अब थोड़ा सा कृषि से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, और इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट में हम देखने वाले हैं फलों और सब्जियों के रंग और कड़ुआपन का कारण। मतलब उनमें कड़ुआहट होती है या रंग होता है या एक खास तरीके का स्वाद होता है। आप देखते हैं कि हर फल का स्वाद अलग होता है, तो उसके पीछे कौन सा रसायन या कौन सी चीज़ जिम्मेदार होती है, आइए देखते हैं। तो आंवला जब आप खाते हैं ना तो कसैला लगता है। कुछ लोग आंवला खाकर तुरंत पानी पीते हैं तो उन्हें बड़ा मीठा लगता है, लेकिन आंवले का जो स्वाद है वो खट्टापन लिए कसैला होता है। तो कसैलेपन के पीछे वजह होती है टैनिन। बादाम में जो कड़वाहट हल्की सी होती है वो एमाइल एमाइलेडिन के द्वारा होती है, ठीक है, एमाइलेडिन नाम का जो पदार्थ है उसकी वजह से होती है। और इसके बाद पपीते में जो पीला रंग आप देखते हैं वो कैरिक जेंथिन की वजह से होता है। मिर्च में तीखापन जो है ये कैप्सेसिन की वजह से होता है। खीरा जो है कड़वा होता है, उसको आप उसकी जो टोपी है उसको काट के घिसिए नहीं तो कड़वा लगेगा। आजकल तो हाइब्रिड खीरे आ रहे हैं तो उसमें इतना कड़वापन नहीं होता है, लेकिन जो देसी खीरा होता है वो बहुत कड़वा होता है। तो कड़वाहट के पीछे कुकुरबिटेसिन जो रसायन है वो जिम्मेदार होता है।
करेले की कड़वाहट जो है इसमें क्या कौन सा रसायन जिम्मेदार होता है? तो इसको टेट्रासाइक्लिक ट्राइटरपाइन भी कहा जाता है और मेमोर्डिकोसाइड भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये रसायन इसके लिए उत्तरदायी होता है। आलू का रंग हरा हो जाता है सोलेनिन की वजह से और प्याज में जो पीला रंग देखने के लिए मिलता है वो क्वेरसिटीन की वजह से होता है। मिर्चे का लाल रंग कैप्सिन कैप्सिनथिन की वजह से देखने के लिए मिलता है। गाजर में जो लाल रंग होता है वो एंथोसाइनिन की वजह से होता है, ठीक है। और भी है, अरबी में जो कसेलापन है वो कैल्शियम ऑक्सीलेट की वजह से होता है और बेल का कड़वाहट, बेल सिर्फ मीठा नहीं होता, उसमें हल्की सी कड़वाहट होती है, वो मार्मोलोटसिन की वजह से होता है। पीपर में कड़वाहट होती है वो ओलिमोरेसिन की वजह से होती है और मूली तीखी लगती है तो वो आइसोसाइनेट की वजह से लगती है। लहसुन की खास गंध ये जो सल्फर के यौगिक होते हैं, मतलब एला एलाइसिन इसको कहा जाता है या डाई एलाइल डाइसल्फाइड बोल सकते हैं आप, तो उसकी वजह से होता है। और पीपर में गंध का कारण होता है ओलियोरेसिन। टमाटर का जो लाल रंग है वो लाइकोपिन की वजह से होता है। प्याज का लाल रंग जो है वो एंथोसाइनिन की वजह से होता है। हल्दी का पीला रंग कैरक्यूमिन की वजह से होता है और गाजर में जो नारंगी रंग होता है, लाल रंग तो हमने पीछे देखा, नारंगी रंग जो है वो कैरोटिन की वजह से होता है। तेल का रंग पीला, जितने भी तिलहन है आमतौर पे जो उनसे तेल निकलता है वो पीले रंग का होता है, तो वो कैरोटनाइज्ड की वजह से होता है, मतलब इसे आप एलाइल आइथो आइसोथाइस थायोसाइनेट कह सकते हैं, ठीक है। ये एलाइल आइसोथायोसाइनेट है जिसकी वजह से ज़्यादातर जो तिलहन से निकलने वाला तेल है वो पीला दिखाई देता है। शलजम में जो चरपराहट होती है वो कैल्शियम ऑक्सीलेट की वजह से होती है। गाजर में लाल रंग का कारण जो है वो एंथोसाइनिन होता है। खीरे में कड़वाहट की वजह कुकुरबिटेसिन होता है, फिर से रिपीट हुआ। प्याज में गंध की वजह वही सल्फर के यौगिक होते हैं, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड। और सूरजमुखी का तेल हल्का सा कसैला लगता है, वो ऑक्सीडेशन की वजह से होता है, उसका ऑक्सीकरण होता है इस वजह से। और चने की पत्ती में हल्का सा खट्टापन होता है, वो ऑक्जेलिक एसिड की वजह से होता है। तो इस लेक्चर में इतना ही। यहाँ पर हमने कृषि और आर्ट एंड कल्चर इस तरह से विभिन्न तथ्यों को देखा। शुरुआत में हम पर्यावरण से संबंधित तथ्यों को इकट्ठा कर रहे थे। आगे के लेक्चर में और भी सामग्री आपको मिलेगी, इसमें इतना ही। और तब तक के लिए नमस्कार।